Majority of cases देवे students confused हुंदे या private and public colleges नू लेके Private colleges देवे अच ओ इसलही नहीं जाना चाहूंदे क्योंकि वो डर्दे हुंदे है कि सानु इस देवे शायद postgraduate work permit नहीं मिलना But सब तो पहला अपनू इस समझन दी लोड़ा कि ये दोनों institutes देवे difference की हुंदा जो पब्लिक colleges हुंदे या जनना अपा government colleges वी कहा दे निया एक government funded colleges हुंदे या जडे private colleges हुंदे इनना अनू government funds नहीं मिल दे एहे privately funded colleges हुंदे या But कुछ colleges इस Canada देवे इस तरह दे विया जो प्राइवेट हा but उना देवेच postgraduate work permit अलेजीबल हुआ So complete detail list जानना लगी तुसी DLI list देवेच जा सकते हुं उस देवेच जाके तुसी according to the province हर इक college स्लेक्ट कार सा देओ और देख सा देओ कि उस देवेच postgraduate work permit अलेजीबल हुआ या नहीं So let's take an example जैमें कि Alexander College जा ब्रिटिश क्रंबिया देवेच Alexander College प्राइवेट कॉलेज हा बाट वो टोटली postgraduate work permit eligible college हा Even जो दो तुसी DLI list देवेच जाओंगे ता उस देवेच मैंचनना कि केड़े तुसी courses पिक या केड़े प्रोग्रम्स जेड़े या तुसी पिक करने हो Alexander देवेच ता उस देवेच work permit eligible होगा जो तुसी उस तो इलावा कोई होड प्रोग्रम्स सेलेक्ट करने हो तो उस देवेच postgraduate work permit eligible नहीं है गयो प्रोग्रम्स तो आसे लिंक दे रहे हैं DLI list ता जो तुसी official website ते कैड़े देज जाके अपने institute दे postgraduate work permit दी eligibility चेक कर सादे हो Good luck with the applications and take care